कल पहले चरण में जम्मू कश्मीर में बंपर वोटिंग हुई और आज पीएम मोदी कश्मीर पहुंच रहे हैं, जहां वो श्रीनगर और कटरा में चुनावी रैलियों को संबोधित करेंगे। महाराष्ट्र की बात की जाए तो यहां गणेश विसर्जन के दौरान पत्थरबाजी की घटनाएं रुक नहीं रही हैं। कल भी कम से कम दो शहरों में पत्थरबाजी कर माहौल खराब करने की कोशिश हुई। तो बिहार में कुछ दबंगों ने गरीब परिवारों के घरों को आग लगा दी और वो भी सीएम नीतीश कुमार के गृह जिले नवादा में। आपको दिखाएंगे वो तस्वीरें भी जब बाढ़ प्रभावित इलाके का जायजा लेने जा रहे सांसदों और विधायक की नाव बीच नदी में पलट गई, कैसे सबकी जान बचाई गई, खबर और तस्वीरें दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले आपको ले चलते हैं जम्मू कश्मीर, जहां इन दिनों चुनावी माहौल गर्म है। जम्मू कश्मीर की बात की जाए तो जम्मू कश्मीर में मौसम जरूर ठंडा है, लेकिन चुनावी माहौल गर्म है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मिशन जम्मू कश्मीर की बात करते हैं। जम्मू और कश्मीर विधानसभा चुनाव के पहले चरण में बंपर मतदान कल हुआ। बुधवार को 7 जिलों की 24 सीटों पर 61 फीसद मतदान हुआ। तो अब लड़ाई दूसरे दौर की है। आज प्रधानमंत्री मोदी दूसरे दौर की वोटिंग को लेकर बीजेपी कैंडिडेट्स के लिए चुनावी प्रचार करने जा रहे हैं। सबसे पहले पीएम की इलेक्शन रैली श्रीनगर में होगी। श्रीनगर के शेरे कश्मीर स्टेडियम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मेगा रैली की तैयारी की गई है। उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जम्मू के कटरा में एक बड़ी रैली को संबोधित करने वाले हैं। पीएम मोदी के दौरे को लेकर जम्मू से लेकर कश्मीर तक सुरक्षा के तगड़े इंतजाम किए गए हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज श्रीनगर के शेर कश्मीर स्टेडियम में एक मेगा रैली को संबोधित करने वाले हैं और इस रैली में करीब पचास हजार से ज़्यादा लोगों के आने की उम्मीद जताई जा रही है। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कश्मीर का तीसरा दौरा होगा और चुनावों का माहौल है और चुनावों के बीच उनका कश्मीर दौरे को जो है एक महत्वपूर्ण दौरा माना जा रहा है। हम इस वक्त शेर कश्मीर क्रिकेट स्टेडियम के बाहर मौजूद है। सुरक्षा के कड़े इंतजामात किए गए हैं और ठीक 12 बजे के करीब बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शेर कश्मीर स्टेडियम पहुंचेंगे और अपने कैंडिडेट के लिए वो यहां पर चुनाव प्रचार करेंगे। किस तरह की तैयारी है उसकी एक तस्वीर आपको दिखाते हैं। ये तस्वीर आप देख सकते हैं, ये शेर कश्मीर क्रिकेट स्टेडियम के बाहर की तस्वीरें हैं। यहाँ पर सुरक्षा के कड़े इंतजामात किए गए हैं और बीजेपी के की तरफ से जो तैयारियां हैं, पूरे श्रीनगर शहर को जो है बीजेपी के झंडों से सजाया गया है। जगह जगह पे आपको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की होर्डिंग्स और बीजेपी के ये झंडे जो है दिखाई देंगे, क्योंकि इस रैली से जो है बीजेपी के कार्यकर्ताओं और नेताओं को जो है काफ़ी उम्मीदें हैं, क्योंकि पहली बार कश्मीर घाटी में जो है मुस्लिम चेहरों को बीजेपी की तरफ से टिकट मिला है, उन पर बीजेपी ने दाव खेला है और माना जा रहा है कि ये चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आना और उनके लिए प्रचार करना चुनावों पर एक बहुत बड़ा असर जो है देखने को मिलेगा। और ख़ासकर जो बीजेपी के कार्यकर्ता है, जो आज तक कश्मीर में कमल का फूल खिलाने में नाकाम रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली के आने से जो है काफ़ी उम्मीदें जो है जताई जा रही है। ये तस्वीर आप देख सकते हैं कि किस तरह के सुरक्षा के कड़े इंतजामात किए गए हैं। पहले से ही एक ट्रैफिक एडवाइजरी भी जारी की गई है और ट्रैफिक एडवाइजरी के मुताबिक जो है ट्रैफिक को डाइवर्ट किया गया है। ये तस्वीर आप देख सकते हैं श्रीनगर के बाहर क्रिकेट स्टेडियम की ये तस्वीर है और जहां तक आपको की नज़र जाएगी आप देख सकते हैं कि जगह-जगह पे भारतीय जनता पार्टी के झंडे लगाए गए हैं, बैरिकेड्स लगा दिए गए हैं, क्योंकि यहां से कुछ मीटर की दूरी पर ही शेरे कश्मीर क्रिकेट स्टेडियम है, जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है एक मेगा रैली को संबोधित करेंगे। बीजेपी के कार्यकर्ताओं और नेताओं में जो है काफ़ी उत्साह और जोश है। पहले चरण के कल मतदान हुए हैं, करीबन साठ फीसदी के आसपास साउथ कश्मीर में मतदान हुआ है, तो लोगों में काफ़ी उत्साह और जोश जो है वो साफ तौर पर देखा जा रहा है। और बीजेपी
तो मंजूर मीर की ये रिपोर्ट आपने देखी, तैयारियां पूरी कर ली गई हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इंतजार है, सुरक्षा के भी कड़े बंदोबस्त हैं। दूसरे फेज में कश्मीर रीजन की जिन चौदह सीटों पर वोटिंग होनी है उनमें श्रीनगर की लाल चौक विधानसभा सीट भी शामिल है। लाल चौक से बीजेपी कैंडिडेट इंजीनियर एजाज हुसैन उम्मीदवार हैं, उन्हें उम्मीदवार बनाया गया है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली से माहौल बीजेपी के फेवर में करने की कोशिश आज की जाएगी।
धन्यवाद करना चाहता हूँ माननीय प्रधानमंत्री जी का, जो जिनने इतनी मतलब मशगूल समय में भी उन्होंने अपनी कुछ लम्हे हमारे साथ बिताएंगे और उससे यहाँ की जनता में बहुत सारा जोश आ जाएगा। और मुझे उम्मीद है जब वो यहाँ पे आ जाएंगे, उन्होंने हज़ारों घरों में उनके हज़ारों स्कीमें पहुँची है, अगर उनकी आवाज़ यहाँ पे लाल चौक में आ जाती है तो वो हमारे लिए बहुत बड़ी एक उम्मीद की किरण होगी। और मैं माननीय प्रधानमंत्री जी को बोलना चाहता हूँ कि आपके सिपाही, आपके कार्यकर्ता यहाँ पे भी खड़े हैं। आपने यहाँ आके तिरंगा चढ़ाया था, लेकिन आज हमारे कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी के झंडे चढ़ा रहे हैं और हम लोग इंशाल्लाह उम्मीद रखते हैं इस बार यहाँ के लोग भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट को जिताएंगे। वो हमारी जीत नहीं, वो माननीय प्रधानमंत्री जी की जीत होगी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आने से चुनावों पर कितना असर दिखेगा? क्या लोग उम्मीद से ज़्यादा निकलेंगे? उस तरह की उम्मीद दिख रही है बीजेपी को?
हमें हमें पूरी उम्मीद है, जिस तरीके से लास्ट टाइम जब वो यहाँ पे आए थे और लाखों की संख्या में लोग आए थे, इस बार भी लाखों की संख्या में लोग उनका इंतज़ार कर रहे हैं। मैं कैंडिडेट होने के नाते आपको बताना चाहता हूँ, ऐसे हज़ारों घरों में हम लोग डेली को जाते हैं जो इस चीज़ का इंतज़ार में है कि माननीय प्रधानमंत्री जी कब आ जाएंगे और कब वो उनको सुनेंगे।
एजाज हुसैन को आपने सुना, कह रहे हैं सिपाही तैयार हैं पीएम मोदी के स्वागत में, इंतजार में। वहीं अगर जम्मू की बात की जाए तो आज कटरा में पीएम की दूसरी रैली है। पच्चीस सितंबर को दूसरे फेज में जम्मू रीजन की बारह सीटों पर वोटिंग है, तो आज कटरा की रैली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन विधानसभा सीटों को साधेंगे।
फर्स्ट फेज में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किश्तवाड़ में आए थे। अब तैयारी है सेकंड फेज की। 25 तारीख को सेकंड फेज के चुनाव होने हैं और 12 कॉन्स्टिट्यूएंसीज जम्मू रीजन की इस पे चुनाव में जाएगी और इसीलिए आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ठीक दो बजे श्री माता वैष्णो देवी कटरा के इस असेंबली सीट के इस स्टेडियम के अंदर पहुंचेंगे और इसके लिए पूरी तैयारी कर ली गई है। इसका सीधा सीधा इफेक्ट आसपास की जो सीट्स हैं उस पर पड़ेगा, जिसमें से रियासी है, गुलाबगढ़ जो कि एसटी सीट है। यही नहीं बल्कि कालाकोट, सुंदरबनी, नौशेरा, रजौरी एसटी सीट, बुद्धल भी है वो एसटी सीट है, थाना मंडी एसटी सीट है, सूरनकोट एसटी सीट है, मेंढर एसटी सीट है और पुंछ हवेली, ये वो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं जो सेकंड फेज में चुनाव में जाने वाली हैं और इसीलिए अब पूरी तैयारी कर ली गई है। जो बड़े-बड़े यहां पर नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के साथ में उम्मीदवार हैं वो यहां पर आएंगे और इसीलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2014 से लेकर जो तब्दीलियां हुई हैं उन सब का जिक्र यहां पर करेंगे और पिछले 10 सालों में ये पहला मौका होगा फर्स्ट फेज के बाद जब एक बार फिर से असेंबली चुनाव जम्मू कश्मीर में हो रहे हैं।